तो भैया आपको चाहिए सीधा जवाब, animal देखूं या फिर नहीं? बॉस कई सालों बाद ऐसी फिल्म आई है जिसका इतना सीधा आसान जवाब नहीं दे सकती मैं। पूरे 10 पॉइंट्स लगेंगे जिसके बाद एकदम 100% क्लियर होगा तुम्हें फिल्म देखनी चाहिए या फिर नहीं। पहले छोटा सा इंट्रो कर लो। देश का सबसे अमीर आदमी, उसका बेटा दिमाग से एकदम पागल है और पागलपन की वजह खुद उसके पापा हैं। फिर पापा पे चलती हैं गोलियां। यहाँ से बेटे की जिंदगी का अब सिर्फ एक मकसद है, उसको ढूंढना है, मारना है, बदला लेना है। लेकिन बदला इंसान इंसान से ले सकता है। जब सामने खुद शैतान खड़ा हो जाए तब अच्छे अच्छे हीरो की भी हवा निकल जाती है। तो अब हीरो को हीरो बन के नहीं, animal बन के शिकार करना पड़ेगा। ये फिल्म हीरो वर्सेस विलन नहीं, विलन वर्सेस विलन की कहानी है, समझे? Point number one, safety warning, खतरे की लाल घंटी। फैमिली के साथ फिल्म देखने से पहले कान जरा खोल के सुन लो मेरी इस बात को। animal सिर्फ नाम की animal नहीं है, फिल्म के अंदर बहुत कुछ ऐसा है जिसको दिखाना तो छोड़ो, सोचने की भी हिम्मत नहीं होती डायरेक्टर्स की। फिल्म का स्टाइल वाकई बोल्ड है, अडल्ट सर्टिफिकेट सिर्फ फैशन के लिए नहीं मिला है इसको। ऐसे डायलॉग्स जो किसी और के सामने नहीं बोलता है कोई भी। ऐसे अडल्ट सीन्स भी हैं जिनको देखते वक्त शायद आप अनकंफर्टेबल हो जाओगे विद फैमिली। अब आपका पारिवारिक माहौल इसकी इजाजत देगा कि नहीं, फैसला तुम करो। पॉइंट नंबर टू, animal को एक एक्शन फिल्म समझ के थिएटर जा रहे हो तो पैसा वेस्ट मत करो। animal हाथ पैर वाली फिल्म नहीं है, दिमाग की कहानी है। sandeep vanga की फिल्म आपके सामने शीशा लगा के खुद को दिखाना चाहती है, ये कोई एंटरटेनमेंट नहीं है। कुछ ऐसे सीन्स जो दिमाग में घुस के पुरानी यादें बाहर निकालते हैं जो भूल कर भी नहीं भूल पाते हो आप। दिमाग वाली फिल्म, एक्शन बोल के बेइज्जती मत करो। हाँ, वो बात अलग है कि इंटरवल से ठीक 10 मिनट पहले थिएटर में ऐसा एक्शन होगा जो शायद 100 सालों तक भूल नहीं पाओगे आप। हम लोग आज तक सिर्फ मशीन गन देखकर पागल हो जाते हैं ना, sandeep vanga मशीन गन का पूरा परिवार उठा के लाए हैं, कान फट जाएंगे। और हाँ, ये कोई वीएफएक्स वगैरह नहीं है, एकदम असली मेड इन इंडिया गन है ये, पूरे 500 किलो की। sandeep vanga ने खुद डिजाइन किया है इसको। पॉइंट नंबर तीन, फिल्म देखने से डर रहे हो अगर आप कि अंदर क्या डिस्टर्बिंग दिखाया जा सकता है, खून वाले सीन्स कुछ ज्यादा भयानक तो नहीं है। नहीं जी, इस डर को दिल से निकाल सकते हो आप। फिल्म वॉयलेंट जरूर है लेकिन डिस्टर्बिंग बोलना गलत होगा। कुछ ऐसा मेंटल हेल्थ पागलपन नहीं होगा अंदर, डोंट वरी। मार काट वाले सीन्स भी ठीक ठाक हैं, कुछ ऐसा सदमा लगने वाली चीज नहीं है, कोई किसी को काट के नहीं खाने वाला, घबराओ मत। पॉइंट नंबर चार, ईमानदारी से बता देती हूँ, animal की कहानी बिल्कुल नई या फिर यूनिक टाइप की नहीं है, सिंपल सीधी एबीसीडी, गोल जलेबी जैसा कुछ नहीं है अंदर। हाँ, लेकिन कहानी दिखाने का तरीका वो जबरदस्त है, प्रेजेंटेशन बेस्ड सिनेमा जो आज से पहले किसी भी दूसरी इंडियन फिल्म में नहीं देखा होगा आपने। हर इंसान के दिमाग में एक फिल्टर होता है ना, जिसमें वो नाप तोल के किसी भी चीज को बोलता है। sandeep vanga ने उसको फाड़ के सब कुछ रियल निकाल दिया है। यहीं से आता है पॉइंट नंबर पांच, ये फिल्म बिल्कुल नहीं देखनी है हर उस इंसान को जो फेमिनिज्म नहीं बल्कि उसकी गलतफहमी में जी रहा है। हीरो हीरोइन अंदर एक दूसरे के साथ बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, आर पार दिख जाता है। वो क्या बोलते हैं, इक्वल, लड़का लड़की का फर्क जीरो।
इसीलिए कुछ ऐसी बातें भी हैं जो पर्दे के पीछे होती हैं, लेकिन थिएटर स्क्रीन तो कवर हो नहीं सकती। वांगा साहब की ये हिम्मत लोगों को खटक जाएगी। एक हीरो का दूसरे एक्ट्रेस को अपना जूता चाटने को बोलना, ये चीज़ें कहानी में है फ्लो के साथ, लेकिन कुछ लोग कंट्रोवर्सी का झंडा उठाएंगे। पॉइंट नंबर छः, फिल्म लंबी ज़रूर है लेकिन बोरिंग बिल्कुल नहीं है। साढ़े तीन घंटे पब्लिक को थिएटर में बिठाने के बाद भी हर कोई खुश होकर बाहर क्यों निकलेगा जानते हो? क्योंकि एंडिंग के बाद भी फिल्म खत्म नहीं होती। एक पोस्ट क्रेडिट सीन है जहाँ पे पूरे तीन घंटे जो आपने देखा उससे भी खतरनाक चीज छुपी है। इसके लिए कोई भी तैयार होकर थिएटर नहीं गया था। फिल्म के बाद बोनस जैसा है ये सीन, उछल पड़ोगे सीट से, दोनों हाथों से ताली मारोगे, गारंटी। पॉइंट नंबर सात, जो लोग टेंशन में चले गए थे रश्मिका का ये सीन देखने के बाद trailer में और सोच रहे थे कैसे झेलेंगे भाई इसको, आपका डर सही था। फिल्म में उनका कैरेक्टर बहुत अच्छे से लिखा है, लेकिन रश्मिका थोड़ा सा चुप सकती है कानों में। रणबीर के साथ केमिस्ट्री फायर है और जो कैरेक्टर इन्होंने प्ले किया है उसको सिलेक्ट करने के लिए भी गट्स चाहिए थे, इस बात पे ताली मार सकते हो तुम। पॉइंट नंबर आठ ये है कि लॉर्ड बॉबी का कमबैक जबरदस्त है। उनकी एंट्री फिल्म में ऐसे करवाई जाती है जिससे फिल्म का पूरा गेम ही बदल जाता है। बट सॉरी, थोड़ा सा दिल टूटेगा आपका ये जानने के बाद कि bobby deol का रोल काफी छोटा है, कैमियो टाइप का, लेकिन असरदार इतना है पूरी फिल्म पलट सकता है। जिंदगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए, बस ये डायलॉग एकदम सटीक है bobby deol 2.0 के कमबैक को समझाने के लिए। पॉइंट नंबर नौ, फिल्म की सबसे बढ़िया चीज, सबसे बड़ी पावर इमोशंस हैं। हर बेटा, हर भाई, हर पति के अंदर वाली बातें जो कभी बाहर नहीं आती, आज सुनोगे। animal को देखते टाइम ऐसा लग रहा था मुझे ये सिर्फ फिल्म नहीं है, sandeep vanga ने अपनी जिंदगी का कुछ तो पर्सनल टुकड़ा काट के रख दिया है पब्लिक के सामने। स्पेशली फिर जो म्यूजिक आया जिसमें बी प्राक ने तड़का लगाया, वहां से तो इमोशंस के सारे तार ही आर पार हो गए और पापा मेरी जान रिपीट पे चलेगा। इसीलिए थिएटर से निकलते टाइम आप कंफ्यूज हो जाओगे, जो फिल्म में हुआ, जो रणबीर ने किया, कितना सही कितना गलत, तेल लेने गया, पापा बेटे का प्यार ऐसा हो वरना ना हो। बस यही तो है पॉइंट नंबर दस, द ranbir kapoor. याद है मुझे जब sandeep vanga ने फिल्म को अनाउंस किया था तो सुपरस्टार ranbir kapoor लिखा था, तब कुछ लोग लड़ने आ गए थे, भाई सुपरस्टार कैसे बोल दिया, अभी तो बच्चा है ये, सुपरस्टार बनने में सौ जन्म लगेंगे। बेटा जी सिर्फ एक फिल्म लगी है और रणबीर ने ऐसा काम किया है कि ये सुपर से भी ऊपर वाले स्टार बन गए हैं। आसमान जितना टैलेंट है इस बंदे के अंदर, जिसमें ना जाने कितने छोटे मोटे स्टार्स की एक्टिंग शुरू होके खत्म भी हो जाती है। ranbir kapoor का पागलपन इस फिल्म के अंदर अलग लेवल पे चला गया है। हर एक डायलॉग में आपको रणबीर नहीं animal नजर आता है। बॉस, ऐसी फिल्म में काम करने के लिए वही बंदा तैयार होगा जो दिल से सच्चा आर्टिस्ट है, जिसको सही गलत नेगेटिव पॉजिटिव से लेना देना ही नहीं है कुछ। अपनी एक्टिंग स्किल्स दिखाने का जो मौका sandeep vanga ने रणबीर को दिया था, बंदे ने उस पर चौका नहीं छक्का मार दिया है। कुछ लोग डर रहे थे रणबीर को देखकर कि बाकी बच्चे उनके जैसा बनने की कोशिश तो नहीं करेंगे। बॉस, आपका डर बिल्कुल सही है। एक्चुअली रणबीर ने परफॉर्मेंस ही इतना गजब का दिया है कि हर कोई उसके जैसा बनना चाहेगा, लेकिन एक्टिंग और रियल लाइफ में फ़र्क होता है, वो लोगों को सीखना पड़ेगा।
लास्ट में बस तुम thank you बोल दो इस इंसान को जिसका नाम मैं ऑलरेडी इतनी बार बोल चुकी हूँ कि अब नाम लेने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ ये फोटो ही काफ़ी है। बस एक छोटी सी शिकायत है मेरी, sandeep vanga ने ये फिल्म दिल से बनाई है, इसलिए वो हर सीन पब्लिक को दिखाना नहीं फील कराना चाहते हैं, लेकिन इस वजह से ना पिक्चर सेकंड हाफ में कई जगह पे लंबी खिंच जाती है। रणबीर रश्मिका की बातें ज़रूरी हैं, लेकिन कम डायलॉग्स में होती तो स्क्रीन पे फास्ट होता। तो बॉस मेरे पास animal को देने के लिए पाँच में से पूरे पाँच स्टार्स हैं। आधा इसलिए नहीं कटेगा क्योंकि यहाँ से इंडियन सिनेमा को बदल देगी ये फिल्म। और भी डायरेक्टर्स अब शायद हिम्मत दिखाएंगे बोल्ड, रियल, बिना फिल्टर सिनेमा बनाने की। हम साथ साथ हैं का टाइम गया, पब्लिक को animal चाहिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.